तेरी वफाओं का उजाला हमेशा मेरे संग संग चाहिए वेलकम बैक टू अनेदर वीडियो तो गैस आज के इस वीडियो में आपको बताने वालों कुछ इसी तरह से वाट्सप श्टेटस वीडियो एडिटिंग करना तो गैस आप इस वीडियो को पूरो एंड तक देखे औ आप भी एच्छे समझ जाएंगे को आपको इस तरह की श्टेटस वीडियो कैसे बना लेना है और इसके लावा गाइस अगर आप चाहें ता आप मेरे टेलिग्राम चैनल को भी जॉइन कर सकते हैं जहापर आपको इस तरह की श्टेटस वीडियो डिर्कली मिल जाएंगे त इसके बाद आपको एवी प्लेयर को ओपन कर लेना है अब जैसे आप इसे ओपन करते हैं आपके सामने कुछ इस टाइप से ओपन हो जाता है आपके सामने आपके पूरी म्यूजिक लेडियो कुछ इस टाइप से ओपन हो जाती है तो आपको यहांस अपनी कोई भी म्यूज जोजी को select कर लेना है जिसे आप अपने WhatsApp status में लगाना चाहते हैं और इसके बाद आपको side में 3 line का option मिलते है ता आपको 3 line वाले option में क्लिक कर देना है और इसके बाद तीसरे number में आपको एक visualizer का option मिल जाते है ता आपको इस option को यहां से select कर लेना है अब जैसे आपको यहां से select कर लेना है और उसके बाद guys आपको यहां से एकल template को select कर लेना होगा और इस template का link का आपको नीचे description मिल जाने वाले ता आपको वहाँ जाकर से download कर लिजे और guys अगर आपको इसे download करने में थोड़ी भी दिक्कत आती तो मैंने इसके लिए पहले से एक वीडियो बना रखे जिसे देखकर आप यह अच्छे समझ तो अगर आपको दिक्कत आया तो आपको इस video को देख सकते हैं अब इसके बाद guys आपको यहाँ पर एक last time एक box मिल जाता है तो आपको इस box को select कर लेना है अब इसके बाद guys आपको यहाँ से back आ जाना होगा अब guys आपको इस template पर कुछ editing करने की जरुरत होगी तिसके लिए आपको वबार एक pencil का icon मिल जाता है तो आपको इस pencil वाले icon में click कर देना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर एक image का option मिल जाता है तो आपको इस image वाले option में click कर देना है अब इसके बाद guys आपको यहाँ से अपनी कोई भी एक image को select कर लेना है जिसे आप अपने WhatsApp status पर लगाना चाहते हैं और अब guys आपको यहाँ से back आ जाना होगा अब इसके बाद आपको नीचे एक blur का option मिलता है तो आपको इस blur वाले option में click कर देना है और नीचे आपको एक box मिल जाता है जहाँ पर tick हुआ है उसे आपको un-tick कर देना है अब guys आपको यहाँ से back आ जाना होगा अब इसके बाद guys नीचे आपको फिर से एक image का option मिलता है तो आपको इस image वाले option में click कर देना होगा और उसके बाद आपको यहाँ से एक border को select कर देना है और इस border का link भी आपको नीचे description मिल जाने वाले है अब इसके बाद guys आपको यहाँ से back आ जाना होगा अब इसके बाद आपको नीचे एक bar का option मिलता है तो आपको इस bar वाले option में click कर देना होगा तो इसके लिए आपको उपर एक save का option मिलता है तो आपको इस save वाले option में click कर देना होगा अब इसके बाद guys आपको यहाँ पर से height और width को थोड़ा change कर देना होगा तो आप इसे ध्यान से देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ आपको भी यहाँ पर same वैसे लिग देना है